कोरोनम हमारी नाजाने लोगों को क्या-क्या दिन दिखा देगी ये अंदाजा लगाना बेहर दीन मुश्किल हो गया है अभी तक तो मरीजों को अस्पतालों में बैट्स से लेकर ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी तो वहीं शमशान घाटों में अंतिम संसकार के लिए घंटों ल लाएन लगानी पड़ रही थी अब शमशान तक शब को लिजाने के लिए साधन तक उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं ऐसा ही एक मामला उत्तरप्रदेश के आगरा से सामने आया है जो आपका दिल दहला देगा यूपी के आगरा के जैपुर हाउस में एम्बूलेंस की कमी के चलते एक मजबूर बेटे को अपने पिता की अर्थी कार की छट पर साजानी पड़ी इस पूरे वाक्यों को देख कर पूरे शहर की आँके नम हो गई बेटे को समय नहीं आ रहा था कि वो अपने पिता की पर बांद कर शम्चान ले जा रहा था तो लोगों की आंके नम हो गई इतना ही नहीं जब मोहित शब को मुक्तिधाम लेकर पहुंचा तो घंटों लाइन में अपने पिता के अंतिम संसकार का इंतिजार भी करते रहा बता दें कि उत्रप्रदेश में कोरोना के मामले तेज जोंकी संख्या लगादार बढ़ने लगी है